हेलो एवरीवन, सबका स्वागत है अपना घर चैनल पे। तो और एक RECRUITMENT GATE के थ्रू आया है, MRPL की तरफ से वैकेंसी है असिस्टेंट इंजीनियर के लिए। टोटल 63 वैकेंसीज है और GATE EXAM का जो ईयर है वो 2022 है। तो इससे पहले जो भी GATE EXAM है आपने दिया है तो डेफिनेटली अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि स्कोर कार्ड जो है सिर्फ और सिर्फ 2022 का लगने वाला है, ठीक है। कौन कौन से ब्रांचेस एलिजिबल है? तो ट्रिपल ई एलिजिबल है, electrical electronics, instrumentation, I N C, electronics and instrumentation, chemical, mechanical, civil, electrical, metallurgy and computer science, ये एलिजिबल है। तो अभी हम देखने वाले हैं डिटेल में कि क्या है RECRUITMENT में और क्या नहीं। तो फर्स्ट स्टार्ट करते हैं एज ऑलवेज इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। तो क्विकली 60% एग्रीगेट चाहिए आपको अगर आप open E W S O B C में हो, ठीक है, in B B tech. 50% चाहिए अगर आप S C S T P W से हो। आपका पोस्टिंग जो है आप किधर भी हो सकता है ऑल ओवर इंडिया में। प्रोसेस क्या रहेगा? तो GATE स्कोर इंपॉर्टेंट है, उसके साथ साथ वो जीडी लेने वाले हैं, फिर जीटी लेने वाले हैं और फिर आपका पर्सनल इंटरव्यू लेने वाले हैं, ठीक है। तो तीनों का जो मिला के है मार्क्स, उसका मेरिट लिस्ट रहेगा और फिर इसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि इधर बॉन्ड है और बॉन्ड जो है वो 3 साल का है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो 3 साल तक MRPL को छोड़ के नहीं जा सकते। अगर आपको छोड़ के जाना है तो बॉन्ड अमाउंट पे करना पड़ेगा। कितना है बॉन्ड अमाउंट? तो ओपन के लिए जो है वो है 3 लाख रुपए, ठीक है। और बाकी सभी कैटेगरीज के लिए S S T, P W D, O B C, E W S के लिए 50,000 रुपीज़ जो है बॉन्ड अमाउंट है, ठीक है। वन एस टू फाइव का जो है रेशियो है जी डी जी टी और पी आई का कॉलिंग का, मतलब एक सीट के लिए टोटल 5 कैंडिडेट जो है वो फाइट करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है कि शिफ्ट वाइज वर्क रहने वाला है, तो इसमें जो है नाइट शिफ्ट भी इंक्लूड है, ओके। तो अगर आप कंफर्टेबल हो नाइट शिफ्ट में तो ही अप्लाई करो, नहीं तो मैं रिकमेंड करूँगा मत अप्लाई करो इसको, क्योंकि डेफिनेटली नाइट शिफ्ट तो रहने ही वाला है आपका, ठीक है। तो वो आपको सोचना पड़ेगा अच्छे से। एज लिमिट का जो कट ऑफ डेट है वो 28 ऑफ मई 2022 है। क्या है age limit? 27 for general E W S, OBC 30, S S 32, P W D 37 general, OBC 40 and S S T 42। Important days form just अभी अभी चालू हुआ है आज ही, ठीक है, और खत्म होने वाला है ट्वेंटी ऑफ मई को। और लगभग अप्रोक्सीमेटली जो आपका टेंटेटिव मंथ रहेगा G D G T P I का वो जुलाई रहने वाला है, ठीक है। तो मतलब आराम से 2 से 3 महीना आपको मिलेगा प्रिपेयर करने के लिए, और प्रिपेयर करने के लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जो भी अपना क्विक गाइड वीडियो आएगा इसके बाद MRPL के लिए उसको अच्छे से रेफर करना है और वो इंप्लीमेंट कर देना है, फिर आपका काम हो जाएगा, ठीक है। इन कमेंट सेक्शन में आपको मैं फॉर्म का लिंक देने वाला हूँ, क्योंकि इसके लिए मैं सेपरेट फॉर्म फिलिंग वीडियो नहीं बनाने वाला। तो जस्ट कुछ भी आपका क्वेरी, कुछ भी डाउट है इस वीडियो के नीचे ही करना है, डेफिनेटली क्विकली मैं आंसर करूँगा। और फिर फॉर्म भरने के लिए जाओ, ठीक है। फॉर्म अच्छे से भरो, ब्लाइंडली मत भरो, नहीं तो फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम होता है, ये आपको ध्यान रखना है। फीस है 100 रुपीज़ जनरल ओबीसी डब्ल्यू के लिए, और बाकी सबके लिए फॉर्म फ्री है, कोई भी फी नहीं है। अभी हम देखने वाले हैं vacancy wise and categorise breakdown. तो फर्स्ट जो ब्रांच है आपका वो है केमिकल, ठीक है। टोटल 20 वैकेंसीज दी है केमिकल को, और कैटेगराइज देख सकते हो कैसे ब्रेकडाउन हुआ है। ओपन के लिए 8 है, S C 3, S T 1, O B C 6, E W S 2, P W D के लिए भी रिजर्वेशन है एक वैकेंसी का। अगर आपने B B tech chemical, chemical technology, petrochemical, petrochemical technology में किया है, अप्लाई कर सकते हो। GATE पेपर कोड आपका सी एच चाहिए, ठीक है, मतलब केमिकल में आपने देना चाहिए।
नेक्स्ट जो वैकेंसी मैकेनिकल के लिए टोटल ट्वेंटी वैकेंसीज है U R seven S C three S T one O B C seven E W S two P W D के लिए भी एक रिजर्वेशन दिया है। अगर आपने बी बी टेक मैकेनिकल में किया है और GATE paper code M E है तो डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट वैकेंसी है जो सिविल के लिए है, ठीक है? टोटल तीन वैकेंसीज है, सिर्फ ओपन के लिए दो है और एस टी के लिए एस सी के लिए वन है। पी डब्ल्यू डी के लिए भी रिजर्वेशन दिया है। और बी बी टेक अगर आपने सिविल में किया है और GATE पेपर कोड आपका सी है तो डेफिनेटली इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट वैकेंसी इलेक्ट्रिकल के लिए टोटल जो है सिक्स वैकेंसीज है, ओपन के लिए दो, बाकी सबके लिए एक है। पीडब्ल्यूडी के लिए रिजर्वेशन बिल्कुल भी नहीं है। और अगर आपने बी बी टेक इलेक्ट्रिकल और ट्रिपल एम किया है और अगर आपका GATE paper code double E है तो डेफिनेटली इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट वैकेंसी है इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए, टोटल सात वैकेंसी है, ओपन तीन, एस और बाकी सबको एक एक दिया है। पीडब्ल्यूडी के लिए रिजर्वेशन नहीं दिया है। अगर आपने बी बी टेक जो है इंस्ट्रूमेंटेशन में किया है, ई एन आई में किया है, I N C में किया है, I N E में किया है, I N P में किया है और इंस्ट्रूमेंटेशन टेक्नोलॉजी में किया है, अप्लाई कर सकते हो। GATE पेपर कोड आपका I N होना चाहिए। नेक्स्ट वैकेंसी मेटलर्जी के लिए है और मेटलर्जी में टोटल एक ही वैकेंसी दी है। अगर आपने B B tech metallurgy, material engineering, material science engineering, metallurgy सिर्फ मटेरियल साइंस, मेटलर्जी इंजीनियरिंग इसमें किया है और अगर आपका GATE paper code M T है तो डेफिनेटली इस वैकेंसी को अप्लाई करने वाले हो। जो लास्ट वैकेंसी है वो कंप्यूटर साइंस के लिए है, तो कंप्यूटर साइंस के लिए भी टोटल छः वैकेंसी है, ओपन के लिए दो दी है, बाकी सबको एक है। पीडब्ल्यूडी रिजर्वेशन भी दिया है। अगर आपने B B tech computer science में किया है तो अप्लाई कर सकते हो। GATE पेपर कोड आपका सी एस होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो है सारी वैकेंसीज थी आपके MRPL के लिए। तो कुछ भी क्वेरी है, कुछ भी डाउट है नोटिफिकेशन के रिलेटेड और किसी भी चीज़ के रिलेटेड, डेफिनेटली नीचे कमेंट करो। और कुछ भी आपको पूछना है अदर RECRUITMENT के बारे में जो हम हैंडल करते हैं Apna govt job पे, तो आपको मुझे क्या करना है, Instagram पे डीएम करना है। Okay, all the best.